Hello friends, welcome to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, lic assistant के नोटिफिकेशन को लेकर एक बहुत बड़ी खबर आई है। जी हाँ दोस्तों, lic assistant का नोटिफिकेशन भी आने वाला है। ये नोटिफिकेशन कब आएगा, वैकेंसीज कितनी होंगी, इन सभी की जानकारी मेरे पास है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट होगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह की सटीक जानकारी और सटीक इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा कि L I C double A O की नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट हो चुकी है, जिसमें वैकेंसीज 300 है। वैकेंसीज कम क्यों है दोस्तों? क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि एल आई सी में इतनी ही कम वैकेंसी होती है, क्योंकि ये डबल ए ओ का पोस्ट है, बहुत ही सुपीरियर पोस्ट है दोस्तों, बहुत ही अच्छी खासी सैलरी इसमें मिलती है। वहीं दोस्तों, अगर हम लोग बात करें L I C A D O की, तो ये ए डी ओ की जो वैकेंसी है दोस्तों, ये 9000 प्लस है। आपको मालूम होगा, डिफरेंट सोर्सेज से पता चला है कि इसका जो वैकेंसी होने वाला है 9000 प्लस होने वाला है। और L I C A double O की जो वैकेंसी है ये तो 300 ही है। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि lic assistant का नोटिफिकेशन कब आएगा, वैकेंसी कितनी होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि lic assistant का जो लास्ट नोटिफिकेशन आया था वो कब आया था। तो आप सभी को मालूम होगा कि 2019 में इसकी लास्ट नोटिफिकेशन आई थी। उस समय दोस्तों इसका एग्जामिनेशन जो था, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन, वो अक्टूबर मंथ में हुआ था। वहीं मेंस एग्जामिनेशन जो है वो दिसंबर मंथ में हुआ था। यानी कि अक्टूबर और दिसंबर के बीच में सिर्फ एक मंथ का गैप मिला था आपको प्रीलिम्स और मेंस के एग्जामिनेशन के लिए। तो इस बार lic assistant का नोटिफिकेशन कब आ सकता है? तो दोस्तों, इस बार lic assistant का जो नोटिफिकेशन है वो आपको इसी मंथ में देखने को मिल सकता है। L I C assistant, L I C A D O और डबल ए ओ की नोटिफिकेशन तो ऑलरेडी आउट हो चुकी है। अब आपको L I C A D O और lic assistant का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। दोस्तों, lic assistant या L I C double A O या फिर L I C A D O, इन सब जो ये सब वैकेंसी है, ये सब जो रिक्रूटमेंट है, इसमें सबसे बड़ा बात ये होता है दोस्तों कि इसमें प्रीलिम्स में आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। कितनी बड़ी बात है कि नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती, आप आराम से क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, एक दो तुक्का भी लगा सकते हैं। lic assistant में क्या है दोस्तों, इसमें हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे प्रीलिम्स में, जिसमें 35 रीजनिंग, 35 मैथ और 13 मार्क्स जो है वो इंग्लिश का रहेगा। और एक और खूबसूरती ये है दोस्तों कि इंग्लिश में इंग्लिश जो है वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। आप सभी को मालूम है कि कई लोगों के जो इंग्लिश में बहुत कम मार्क्स आते हैं, इंग्लिश उनका उतना अच्छा नहीं होता, इंग्लिश के कारण ही उनका सिलेक्शन रुक जाता है, इंग्लिश के कारण ही उनका प्रीलिम्स में प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पाता। तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। लेकिन दोस्तों, आपको एक छोटा सा कट ऑफ क्लियर करना पड़ता है इंग्लिश का, उतना आपका आ जाएगा, आप परेशान बिल्कुल भी मत होइए। आपका जो इवैल्यूएशन होगा प्रीलिम्स का वो 70 मार्क्स में होगा, यानी 35 मार्क्स रीजनिंग और 35 मार्क्स मैथ्स। जैसे कि आरआरबी का जो एग्जामिनेशन होता है ना, आरआरबी क्लर्क और आरआरबी पीओ का, तो उस तरीके से सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग और मैथ्स, ये दो आ, को आप स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने की कोशिश कीजिए दोस्तों, 80 टू 90% लाने की कोशिश कीजिए, आपका डेफिनेटली प्रीलिम्स में सिलेक्शन हो जाएगा। एक और बात दोस्तों कि एलआईसी का जो भी एग्जामिनेशन होता है उसमें प्रीलिम्स में लगभग वैकेंसी के 20 गुना कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं। अगर वैकेंसी 9000 है तो लगभग 20 गुना, 20 गुना आप समझ सकते हैं दोस्तों, 20 गुना कितना ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो सेलेक्ट होने वाले हैं प्रीलिम्स में। इसलिए आप आराम से एग्जामिनेशन की तैयारी करते रहिए। असिस्टेंट का नोटिफिकेशन कभी भी देखने को मिल सकता है, जैसा कि डबल ए ओ का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट हो गया है, तो असिस्टेंट का नोटिफिकेशन भी अचानक से आ जाएगा। लेकिन दोस्तों ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ पहले, क्योंकि कई लोग हैं ना वो जागते ही नहीं है, जल्दी से एग्जामिनेशन की तैयारी करते ही नहीं है। वो सोचते रहते हैं कि कब एग्जामिनेशन, कब नोटिफिकेशन आएगा, तब जा कर के एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे। तो दोस्तों आपके पास इतना समय नहीं बचा हुआ है जिससे कि आप तैयारी आराम से बैठकर करेंगे, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस के बीच में इतना समय नहीं मिलेगा आपको। प्रीलिम्स जैसे ही होगा वैसे ही मेंस आ जाएगा, मेंस का डेट आउट हो जाएगा। लगता है दोस्तों इस बार अप्रैल तक आपका प्रीलिम्स और मेंस होने की संभावना है, इसीलिए आप अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए। तैयारी से रिलेटेड कोई भी कंटेंट आपको चाहिए, कोई भी जैसे अलग-अलग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कैसे आए थे, फिर प्रीवियस ईयर का कैसा पैटर्न रहा था, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, इन सभी को लेकर के मैं वीडियो इस चैनल पर लेकर आने वाला हूँ। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपको बिल्कुल सही सटीक जानकारी और सटीक कॉन्टेंट मिलते रहे, और वो भी फ्री में। बिल्कुल दोस्तों मैं इंश्योरेंस अवेयरनेस की भी क्वेश्चंस लेकर के आने वाला हूं, जो कि बिल्कुल फ्री कंटेंट होगा, आपको उसके लिए कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इसी तरह के कंटेंट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि सही समय पर और बिल्कुल राइट टाइम पर आप पर आपके पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching this video.